शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, Darvas Box Strategy का पार्ट वन वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ पहले जाके आप वो वीडियो देखें जिसमें कि मैंने पूरा समझाया है Darvas Box कैसे बनता है, पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, किसने बनाया, और आपको बहुत क्लियरली समझ आएगा। अगर आप वो वीडियो नहीं देख रहे हैं पहले और सीधा पार्ट टू देखेंगे तो शायद आपको कुछ चीज़ें समझ ना आए। पार्ट वन वीडियो का लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा और मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आज की वीडियो में हम पहले तो सीखेंगे कि Darvas Box stocks को ढूंढने के लिए screener कैसे बनाते हैं चार्टिंग पे। पार्ट वन वीडियो में मैंने एक स्क्रीनशॉट दिया था एक screener का, जिससे कि आप अपना खुद का screener बना सकते थे। लेकिन दो तीन लोगों का ट्विटर पे भी मैसेज आया कि आप screener बना के लिंक शेयर कर दो, पर मैंने डिसाइड किया कि पहले मैं आपको screener आपके सामने बना के दिखाऊंगा ताकि आपको खुद screener बनाना आए, और बाद में उस screener का लिंक भी शेयर कर दूंगा। चार्टिंग पे एक screener कैसे बना सकते हैं उसके लिए मैंने एक वीडियो भी बनाया पहले, आप उसको भी देख सकते हैं। बेसिक screener strategy को कैसे चार्टिंग में डिजाइन करते हैं। फिर हम उस screener को रन करके कुछ stocks ढूंढेंगे और उन stocks को रिव्यू करेंगे कि वो Darvas Box उसमें कैसे बन रहा है, कैसे उसको ड्रॉ करते हैं, कैसे उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और इसके अलावा कुछ और recent Darvas Box breakout जो पार्ट वन वीडियो बनाने के बाद जो recent breakouts हैं उनको भी हम रिव्यू करेंगे। अगर आपको याद होगा तो पार्ट वन वीडियो में हमने देखे थे कुछ rules, Darvas box Darvas box theory के कुछ रूल्स थे। एक बार वीडियो को पॉज करो, रूल्स को फिर से देखो, क्योंकि अब हम इन रूल्स के बेस पे एक screener बनाएंगे। ऑल राइट, रूल्स आपने देख लिए हैं। हम आ गए चार्टिंग पे। इंश्योर करें कैश सेगमेंट सेलेक्टेड है। Let's start. High, latest high, मैं पहले एक बार थोड़ा सा रूल लिख देता हूं, then I explain क्या मीनिंग है उसका। मैक्सिमम ड्यूरेशन 260, लेटेस्ट हाई ले लेते हैं। ओके, क्या मतलब हुआ इस लाइन का? This says जो लेटेस्ट हाई है वो ग्रेटर देन इक्वल टू हो लास्ट 260 डेज के लेटेस्ट हाई से, ठीक है। इसका मतलब ये एक 52 Week High है, ठीक है। If I just run this, I'll get all the stocks that have made new 52 week high, ठीक है। आपको ये सब 201 stocks मिल जाएंगे। But this is not what we want. हम चाहते हैं लेटेस्ट हाई बन गया है, उसके बाद स्लोली वॉलेटिलिटी और वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हुआ है। एक Darvas Box का फ्लोर बनना चाहिए, सीलिंग बन गया, latest high will form the ceiling, उसके बाद उसका फ्लोर बनना चाहिए। तो हम वो stocks ढूंढ रहे हैं जो लेटेस्ट हाई से थोड़ा सा नीचे हैं, जो लेटेस्ट हाई बनाने के बाद थोड़ा नीचे आ गए। थोड़ा सा कितना नीचे मैं सजेस्ट करता हूँ 20%। Let's see.
मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको एक नंबर से। If I put this number at 0.80, ये, ये हमें क्या देगा, वो stocks जो लास्ट 260 डेज के हाई से 20% के नीचे की रेंज में चल रहे हैं। ठीक है, if I run this scan, you can see now we have 1300 stocks जो 52 वीक हाई से 20% नीचे की रेंज में चल रहे हैं। नेक्स्ट रूल क्या था, 52 वीक लो से प्राइस ऑलमोस्ट डबल हो चुकी है। ठीक है, तो बनाते हैं लो, लेटेस्ट लो जो है that is greater than, uh, equals to say minimum, हम मिनिमम फंक्शन यूज करते हैं मिनिमम 260 डेज, और यहाँ पे हमने बोला है लेटेस्ट लो, ठीक है, and multiply it with 2। Alright, let's read it now. Latest low greater than and equal to 260 days का जो लो था उससे, उसका जो मिनिमम था उससे प्राइस डबल हो गई है। Let me run this filter. If I run this filter, what I get? Oops, 832 stocks. Very good. Clear है, दो रूल्स बन गए हैं। इससे क्या पता चल रहा है, प्राइस स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है। लास्ट 52 वीक्स लो से प्राइस डबल हो चुकी है और लेटेस्ट 52 वीक्स हाई जस्ट बनाया है और प्राइस उसके 20% की रेंज में घूम रही है। इसको और डबल श्योर करने के लिए हम क्या यूज कर सकते हैं जो हमने रूल्स में पढ़ा, Simple Moving Averages. तो पहले हम डिसाइड करते हैं close price is greater than simple moving average से 100 days. Price simple moving average 100 days से ऊपर क्लोज हो रही है। अगर मैं इस ब्लू को क्लिक करूं तो it will duplicate this filter. What I can do is I can add another filter कि 100 डेज का जो Moving Average है that is greater than 200 days Moving Average. Clear? ये चारों फिल्टर्स ये बिल्कुल क्लियर कर रहे हैं कि प्राइस स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है। प्राइस ने क्या बनाया, 52 वीक का लेटेस्ट हाई बनाया, उसके बाद कंसोलिडेट कर रही है, 20% की रेंज में है। प्राइस ने 52 वीक्स का जो लो था उससे डबल हो चुकी है, 100 डेज Moving Average के ऊपर है प्राइस और 100 days Moving Average is above 200 days Moving Average. Clear है, स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है प्राइस। राइट, एक और रूल हम ऐड करते हैं, मैं नहीं बताऊंगा, आप खुद समझना क्या है। ठीक है, let me explain this. Latest high is say less than, less than say maximum of, maximum function use किया 260 डेज, 260 डेज यहाँ पे हमने लिया फिर से लेटेस्ट हाई लेटेस्ट हाई जो बना है वो लास्ट 260 डेज के जो हाई है उससे नीचे है। कितना नीचे है? मल्टीप्लाई नीचे है या इक्वल्स टू है। ये क्या बता रहा है? ये आपको बता रहा है कि लेटेस्ट हाई जो बना है that is not the 52 week high, उससे नीचे है या उसके इक्वल है। ठीक है, नेक्स्ट हम और क्या ऐड कर सकते हैं? हम ऐड कर सकते हैं RSI. एक पूरा वीडियो बनाया RSI के ऊपर। क्या बताएगी हमें RSI? बताएगी कि वेलोसिटी क्या है। Let's use greater than and equal to number 55। जो भी प्राइस एक्शन चल रहा है, जो भी अभी हमने प्राइस एक्शन देखा है, उसके पीछे मोमेंटम, उसका वेलोसिटी कितना है, कितनी स्ट्रेंथ के साथ वो प्राइस एक्शन हो रहा है। देखो, अगर RSI 60 के ऊपर होगा तो शायद ऑलरेडी ब्रेकआउट हो चुका होगा। हम उसको ब्रेकआउट से पहले पकड़ रहे हैं उस स्टॉक को, तो let's keep it to 55। आप अपने हिसाब से सब नंबर्स चेंज कर सकते हैं। ठीक है, आप इसको 10% रख सकते हैं और इसको 3 टाइम्स कर सकते हैं, इसको 60 या 40, 45, जो भी आपको ठीक लगता है। मेरा रिकमेंडेशन है 55 का। उसके बाद हम क्या करेंगे, अब हमें चाहिए वॉल्यूम। एक की पॉइंट था रूल्स में, लास्ट रूल जो था जहां पे हाईलाइटेड था मस्ट, हम चेक कर रहे हैं वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या है? हम कह रहे हैं जो लेटेस्ट वॉल्यूम है, latest volume is greater than and equal to, equal to की भी जरूरत नहीं है, ग्रेटर ही चाहिए हमें। Simple moving average of, not close, not close, simple moving average of volume of last 20 days. Latest volume जो है उसका, उसमें एक स्पाइक है। लास्ट 20 डेज के जो वॉल्यूम है उसके एवरेज से आज ज़्यादा है, एक स्पाइक है जिसको हम कैच करने की कोशिश कर, कोशिश करें। Volume is the key here. जब ब्रेकआउट से पहले जब वॉल्यूम बिल्डअप स्टार्ट होगा वो एक की है। इसके अलावा भी हम कुछ चीज़ें यूज़ कर सकते हैं जो कि मुझे पसंद हैं। आप EPS, मैं समझता हूँ कि it should be greater than 1 होना चाहिए। अपना आपका चॉइस है। मेरा अपना एक रूल है कि मैं लॉस मेकिंग कंपनीज में क्यों पैसे इन्वेस्ट करना है। हमारे पास हज़ारों कंपनियां हैं जो प्रॉफिट में हैं और आप देखोगे बहुत सारे Darvas Box आएंगे हमारे पास, तो हमें क्यों लॉस मेकिंग कंपनी में जाना है? एटलीस्ट अर्निंग पर रेशियो कुछ रिस्पेक्टेबल तो एटलीस्ट पॉजिटिव हो। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट रेशियो जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, it should be less than से number 1, debt to equity ratio. उस कंपनी के पास डेट जो है उसके मार्केट कैप से कम होना चाहिए, उसका debt to equity ratio should be less than 1। हमें ऐसी कंपनी में क्यों इन्वेस्ट करना है जिसने बहुत ज़्यादा डेट लिया हुआ है।
आपकी चॉइस है, आप इनको हटा सकते हैं, क्रॉस बटन क्लिक करोगे हट जाएगा, ठीक है। Now let's run this scan, देखते हैं हमारे पास क्या आता है। We got 51 companies. और कैसे अब 51 कंपनीज को देखो स्टडी करना थोड़ा मुश्किल होगा। मैं क्या करता हूँ, वॉल्यूम पे जनरली इसको फिल्टर कर देता हूँ। Now you see Infosys, Just Dial. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो शायद लास्ट वीडियो में मैं बताना भूल गया था। This strategy is not for large caps. Large caps में प्रॉब्लम क्या होती है कि बिग मनी प्ले नहीं कर पाता है। Large cap for example H D F C या इन्फोसिस बैंक को अगर एक बिग मनी या बिग प्लेयर को मूव करना है तो उनको बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि उसमें ऑलरेडी बहुत वॉल्यूम होता है। वो लोग छोटे stocks उठाते हैं, mid cap and small cap, and because उसमें क्या है, थोड़ा पैसा डाल के भी they can make the stock price run like anything. तो उसके लिए हम एक फिल्टर ऐड कर सकते हैं, से market cap of the stock is less than two thousand crore, ठीक है। Now let's run this scan. कितनी कंपनीज आ गई हमारे पास? हमारे पास है 28 stocks, which is a reasonable number. थोड़ा स्टडी तो करना ही पड़ेगा आपको। वॉल्यूम पे इनको सॉर्ट कर लेते हैं। एल्कॉन इंजीनियरिंग, कुछ कंपनीज को देखते हैं उठा के। Let's go to Alcon Engineering, what is this? Very good. एक Darvas Box बनाते हैं। यहाँ पे 52 Week High बना था, ये उसका फ्लोर था। 52 Week High पे ले आते हैं इसको। उसके बाद 52 Week High के बाहर कैंडल क्लोज नहीं हुई है, ब्रेक नहीं हुआ है, अटेम्प्ट हुआ है। ये एक अटेम्प्ट हुआ था। ये अटेम्प्ट क्यों फॉल्स अटेम्प्ट था? एक बहुत बढ़िया वीडियो बनाया था मैंने, अगर आपने नहीं देखा है तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज मिस कर रहे हैं आप फॉल्स ब्रेकआउट्स को कैच करने की। Look at this, this called a classic bearish divergence of RSI. जब ये इसने इसको ब्रेकआउट किया, हो सकता है आप गलती से पोजीशन ले लेते हैं, आपको लगता कि शायद ब्रेकआउट होने वाला है, और उसके बाद एक बेरिश डाइवर्जेंस आया और ये प्राइस चली गई नीचे। अब ये ब्रेकआउट क्यों होना चाहिए? Why it is still a good stocks to to be kept in your watch list? Because यहाँ पे आपको ये लो है, ये एक लो बना है। Let's keep this as a low and look at this low, convert into green color. This is a low. उसके बाद एक हायर लो बना है, लेकिन RSI ने एक लोअर लो बनाया है इस जगह पे। What, what is it called? अगर आपने वीडियो देखा तो you know this very well. This is called a hidden bullish divergence, जिसका मतलब है कि जो प्राइस पैटर्न चल रहा है, look at this whole price trend, ये प्राइस कंटिन्यूएशन पैटर्न है, इसका मतलब it's very likely this will break out this box very soon. And look at this volume spike, जो कि काफी कन्विंसिंग है कि ये ब्रेकआउट होगा। नेक्स्ट स्टॉक है पीसी ज्वेलर्स। आई थिंक हमने एक चीज मिस कर दी इसमें, मैं एक चीज और ऐड करूंगा। मुझे वो प्राइस या वो stocks नहीं चाहिए जो कि तीस रुपए से भी सस्ते हों, ठीक है। Are you with me? मैं इतने छोटे पेनी stocks में जैसे ही मेरी नज़र <laughs> पीसी ज्वेलर्स पे पड़ी तो मैं डर गया। तो ठीक है, अब हमारे पास है 24 stocks, बहुत बढ़िया। अब हम अच्छे stocks में इन्वेस्ट करने की बात करें। Now Sanghi Industries, let's go and search Sanghi Industries. Very good, बहुत अच्छी जगह पे खड़ा हुआ है stock. Let's draw our box. यहाँ से हमने 52 Week High पकड़ा, ये बनाया floor, move it to the edge of the box. Now look at this, price 20 के ऊपर सस्टेन कर रहा है। ये एक वॉल्यूम स्पाइक था जहां पे हमारी एंट्री की जगह थी। देखो बॉक्स का ब्रेकआउट होने के बाद पोजीशन लेना कभी-कभी बहुत लेट हो जाता है। हमें वो जगह ढूंढनी है जहां पे बॉक्स का ब्रेकआउट होने से पहले हमें एंट्री मिलेगी, ठीक है। हमें ढूंढने वॉल्यूम स्पाइक्स। ये भी एक वॉल्यूम स्पाइक था, but look at the shape of the candle, it's, it has very long supply wick. हमें वो कैंडल्स देखनी है जिसमें इतनी लॉन्ग सप्लाई विक नहीं हो, अच्छी कैंडल की बॉडी हो, और ये एक स्ट्रेंथ बता रहा है। लेकिन ये इतनी लंबी कैंडल है, ये थोड़ा और रुकेगा। 20 के ऊपर इसको सस्टेन करने दो, keep it in your watch list. अच्छी जगह पे है प्राइस, लुक एट दिस, कोई डाइवर्जेंस हमको दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो let's keep it there. FCL next stock है हमारा एफसीएल, अच्छी कंपनी है वैसे भी। मेरे पास शायद ओके मेरी वॉच लिस्ट में था, ये पहले भी आया था। लुक एट दिस, बॉक्स का ऑलमोस्ट ब्रेकआउट यहाँ पे। ओके, अभी हमारे स्टॉक में क्यों आया? क्योंकि इसने एक नया 52 Week High लगाया, लेकिन बॉक्स अभी तक बना नहीं है इसका, राइट। लेकिन अगर आप नीचे देखेंगे, RSI वाला वीडियो आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखो, मैं लिंक छोड़ रहा हूँ आई बटन पे। You can see a hidden bullish divergence. It's very likely that this will break out all these resistance and the price will go up. Darvas box नहीं बना इसमें, अभी स्टार्ट होगा यहाँ से बनना, अगर बनेगा तो। 20 microns, 20 microns limited. Let's see, wow, this is really at a very good place. यहाँ से हम बॉक्स बनाते हैं, आपको कुछ चीज़ें समझ आती हैं, यहाँ पे कुछ चीज़ें समझ आनी चाहिए। एक लोअर लो बनाया है इसने, ठीक है, एक लोअर लो बनाया, RSI ने भी लोअर लो बनाया, there is no divergence. Look at this price, sorry volume spike जो हुआ है, लेकिन shape of the candle is not very convincing. तो इसका मतलब है कि let the price settle on about 20 days Moving Average. शायद इसमें कुछ और टाइम लगेगा।
पर ये Darvas Box बन रहा है, it's in progress. Pioneer Embroideries बहुत बढ़िया स्टॉक है, पहले भी मैं इसमें ट्रेड ले चुका हूँ। Again okay, look at this box, यहाँ 52 Week High बना है, अभी बॉक्स का फ्लोर बन रहा है, शायद एक नया फ्लोर बनेगा। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए, जब भी आप एक स्टॉक को रिव्यू करें, एनालाइज करें, तो always check the higher time frame. Higher time frame में आपको ये चेक करना चाहिए कि क्या कोई हिस्टोरिकल रेजिस्टेंस तो नहीं है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस। अगर आप पायनियर एम्ब्रॉयडरीज को देखोगे तो there is a historical resistance. यहाँ से हो सकता है जब बॉक्स बने और बॉक्स का ब्रेकआउट हो तो फिर से वो ब्रेकआउट सक्सेसफुल ना हो। कुछ दूसरे फैक्टर्स चेक करने पड़ेंगे उस वक्त कि वॉल्यूम कितना स्ट्रॉन्ग है, RSI कितना स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे भी अगर आपने देखा हो, लुक एट this, RSI का स्विंग से प्राइस का swing, this is a bearish divergence. See price है ऊपर, यहाँ से यहाँ ऊपर गया लेकिन RSI नीचे गया, which was a signal कि यहाँ से जो हिस्टोरिकल रेजिस्टेंस आ रहा है प्राइस उसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है। एक दो और stocks देख लेते हैं। एस्टर, एस्टर को देख लेते हैं। Ester Industries, let's open Ester Industries का चार्ट बहुत बढ़िया जगह पे खड़ा हुआ है। ये ब्रेकआउट देना चाहिए, ये वॉल्यूम स्पाइक्स है, ये हमारी जगह है जहां हमको इसमें एंट्री ले लेना चाहिए था, क्योंकि लुक एट this candle, इस कैंडल में डिमांड विक ज़्यादा लॉन्ग है सप्लाई विक से, प्राइस 20 के ऊपर आप सेटल हो जाना चाहिए। कोई डाइवर्जेंस नहीं है अभी तक। एक और स्टॉक ले लेते हैं, S M S pharma. S M S pharmaceutical शायद मेरे पास पहले भी था ये, यस वेरी गुड। इसमें आपको एक असेंडिंग ट्रायंगल बनता हुआ भी दिखेगा, उसको जाने देते हैं अभी। यहाँ से प्राइस ने 52 Week High बनाया, कहाँ से, इस कैंडल से। उसके बाद 52 Week High ब्रेक नहीं हुआ। आप बहुत क्लियरली देख सकते हैं कि 52 Week High ब्रेक क्यों नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, क्योंकि ये कंटिन्यूअसली आपका Hidden Divergence बना रहा है, sorry bearish, classic bearish divergence बना रहा है, तो ब्रेक नहीं हुआ। लेकिन स्पाइक्स आ रहे हैं, it will probably attempt again. ठीक है, ये हमने कुछ stocks देखे जो आए, आप बाकी stocks को रिसर्च रिव्यू कर सकते हैं, एनालाइज करो। screener का लिंक मैं शेयर कर दूंगा। इसके अलावा अब हम कुछ वो stocks के ऊपर बात करते हैं जो पिछले कुछ दिनों में जब हमने लास्ट वीडियो बनाया था उसके बाद से जिन्होंने ब्रेकआउट दिया है।
या जो अभी करंटली Darvas Box फॉर्म कर रहे हैं। This Alkyl Amines is a very good company, fundamentally बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है, आपको वैसे भी अपने शायद पोर्टफोलियो स्टॉक में होनी चाहिए। Look at this, price is slowly settling down on 20, एक नया हायर हाई बनाया है, अब वॉल्यूम स्पाइक्स आने लगे हैं। लुक एट this, में थोड़ा सा वॉल्यूम स्पाइक्स आने लगे हैं। कैंडल का शेप अच्छा नहीं था, सॉरी कैंडल का शेप अच्छा नहीं था, इसलिए हम शायद पोजीशन नहीं लें। Let's wait for another volume spike और अ गुड कैंडल और अ ब्रेकआउट। ठीक है, पहले आप देखो यहाँ पे एक अटेम्प्ट हुआ था, बहुत पहले से ये बेरिश डाइवर्जेंस बनाता हुआ आ रहा है, हमें पता है नीचे जा रही है प्राइस। देखो हर बार उसने एक डिप दिया है, अभी तक जब ये नया हाई बनाएगा तब हमें देखना है कि डाइवर्जेंस है कि नहीं है। एपीसीएल बहुत बढ़िया कंपनी है, कई बार Darvas Box के ब्रेकआउट्स दिए हैं इसने, तो हम इसको नहीं देखेंगे। एपकोटेक्स में देखिए कि यहाँ पे बॉक्स बन रहा है, वॉल्यूम स्पाइक आया, कन्विंसिंग नहीं है, जाने देते हैं। एस्टेक बहुत अच्छी जगह पे है stock, bearish hidden hidden bullish divergence आपको दिख रहा है यहाँ आने के बाद, इसका मतलब ये प्राइस कंटिन्यूएशन पैटर्न है जो कि ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न है, सॉरी। वॉल्यूम स्पाइक्स हैं, ये हमारी जगह होनी चाहिए एंट्री लेने की। This is very, it's very likely कि ये बहुत जल्दी शायद ब्रेकआउट देगा। एस्टेक अच्छी कंपनी है। बालाजी अमाइंस का ब्रेकआउट सक्सेसफुल नहीं हो पाया, ठीक है। आप अगर देख रहे हैं यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दिया लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं था। क्यों नहीं था, उसका एक रीजन हम हमेशा RSI में ढूंढ सकते हैं, ठीक है। Look at this, this is a bearish divergence, breakout successful नहीं था तो शायद हमें पोजीशन नहीं लेनी थी, पर मैंने इसमें पोजीशन ली हुई है। मैंने इसमें पोजीशन यहाँ पे ली थी क्योंकि यहाँ पे एक वॉल्यूम स्पाइक था, 20 के ऊपर प्राइस सेटल हो रही थी, मैंने पोजीशन ले ली। मैं क्यों कन्विंस्ड हूँ, मैं अभी भी इस पोजीशन को होल्ड किए हुए हूँ, क्योंकि मेरे को एक हिडन बुलिश डाइवर्जेंस भी दिख रहा है जो मुझे कन्विंस कर रहा है कि प्राइस का जो ट्रेंड है वो कंटिन्यू करेगा। Will wait for the price to close below 20 before I exit, ठीक है। लास्ट वीडियो के बाद डालमिया भारत में बहुत अच्छा वॉल्यूम ब्रेक, बहुत अच्छा Darvas Box, बॉक्स ब्रेकआउट हुआ, अभी तक ऊपर जा रहा है, बहुत अच्छी बात है। दीपक नाइट्राइट में अभी ब्रेकआउट नहीं हुआ है, यहाँ पे बेरिश डाइवर्जेंस बन रहे हैं, हमें शायद और वेट करना पड़ेगा, प्राइस शायद वापस 20 के पास आएगा और फिर एक ब्रेकआउट होगा। गैलेक्सी सर्फेक्टेंट ने अभी तक ब्रेकआउट नहीं दिया है, हाइकल ने एक बार ब्रेकआउट दिया था, फिर से बेरिश डाइवर्जेंस बना, बाहर आ गया। हाईटेक ने बहुत बढ़िया ब्रेकआउट दिया था, लुक एट दिस ब्रेकआउट, ये ब्रेकआउट थोड़ा बड़ा है, अगर आप इसकी रेंज देखेंगे, जनरली हमें ना इतने बड़े ब्रेकआउट्स को मैं तो ट्रेड नहीं करता हूँ इमीडिएटली। ये ब्रेकआउट है 11% का, 11% की एक कैंडल, 11% की एक कैंडल का मतलब है कि प्राइस को थोड़ा रुकने दो। और नेक्स्ट कैंडल मोस्ट लाइकली एक रेड कैंडल होगी, और फिर जब उसका फिर से हाई ब्रेक हो और आपको लग रहा है कि फिर से वो मोमेंटम में जाए तो आप ले लो। मैंने यहाँ पे एंट्री क्यों ली, क्योंकि मुझे एक हिडन बुलिश डाइवर्जेंस दिख रहा था। अगर आप देखेंगे RSI वाला वीडियो नहीं देखा ना तो जरूर देखना, this will really help you to identify false breakouts और द राइट ब्रेकआउट्स, और आपका कन्विक्शन बिल्ड करेगा एक स्टॉक के प्राइस एक्शन में। IEX में ब्रेकआउट हो रहा है और ब्रेकआउट रेडी है, प्राइस 20 के ऊपर सेटल हो रही है, बहुत स्लोली स्लोली मूव कर रही है। एक हिडन बुलिश डाइवर्जेंस आया है, यहाँ आने के बाद तो प्राइस उसके बाद मूव हो रही है। अभी I am not fully convinced कि ये सस्टेन करेगा। अगर if you look at this size, size and shape of the candle, so let's wait. Jubilant Ingrevia में बॉक्स, अभी ओरिएंट बेल में I am ready to take a position. देखो स्लोली स्लोली प्राइस सेटल हो रही है 20 के ऊपर। यहाँ हिडन बुलिश डाइवर्जेंस है जो हमें कन्विंस कर रहा है कि दिस ट्रेंड मे कंटिन्यू। मैंने इसके ऊपर पास्ट में भी बात की है, ट्विटर पे भी मैंने इसको पोस्ट किया था। ओरिएंट बेल को अच्छी कंपनी है, वो करना। I am ready to take a position on Monday. I am ready because I can see hidden bullish divergence. एक बेरिश डाइवर्जेंस आया, उसके बाद प्राइस नीचे करेक्ट हो गई, बॉक्स का फ्लोर बना, उसके बाद एक हिडन बुलिश डाइवर्जेंस आया। Now I can see volume spikes plus price is now settling about 20। मैं पोजीशन कब लूंगा? जब ये 20 मूविंग, Moving Average जो है राइजिंग हो जाएगा। Prism Johnson is ready to give a breakout. Prices, prices again settling above 20. Shaw Shakti pump बहुत बढ़िया कंपनी है। देखो यहाँ पे इन्होंने वॉल्यूम स्पाइक दिया, देखो ये वॉल्यूम स्पाइक दिया, बुलिश डाइवर्जेंस है, हिडन बुलिश डाइवर्जेंस है। अब प्राइस 20 के ऊपर सेटल होना चाहिए, ये भी अच्छा वॉल्यूम स्पाइक है। एक और इम्पॉर्टेंट चीज जो है आपको इसमें देखना चाहिए कि इसने एक हिस्टोरिकल ब्रेकआउट भी दिया है। This is a historical breakout. तो अच्छी कंपनी इतना सुंदर राउंडिंग बॉटम के बाद हमें नहीं छोड़नी चाहिए। लेटेस्ट मैंने फ्राइडे को इसमें पोजीशन ली है जेंसार में। अगेन एक बार पहले इसने ब्रेकआउट दिया था, बहुत अच्छा ब्रेकआउट था। उसके बाद यहाँ से प्राइस देखो, ये हमने, मैंने Darvas Box के वीडियो में बताया कि हम जनरली टारगेट क्या से निकालते हैं। First target it should be the Difference between the ceiling and the floor. उसको फिर आप ऊपर लेके आओ, इसने एग्जैक्टली उतना टारगेट दिया, फिर से एक बेरिश डाइवर्जेंस बनाया यहाँ पे, सी द बेरिश डाइवर्जेंस, और नया 52 Week High बना, नया बॉक्स बना, नया फ्लोर बनाया, और उसके बाद प्राइस ने स्लोली स्लोली बहुत सुंदर राउंडिंग बॉटम बनाते हुए ब्रेकआउट का अटेम्प्ट किया। ब्रेकआउट का अटेम्प्ट नहीं चला, लेकिन आपको कन्विक्शन मिल गया इन वॉल्यूम स्पाइक्स की वजह से कि अब ये ब्रेकआउट आज नहीं कल होने ही वाला है। और उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, कन्विंसिंगली हुआ। There is no bearish divergence. If you look at the RSI levels, there is no bearish divergence. Now you take this, this price difference and that should be your, uh, target now, which is like, like 440. मैंने पोजीशन ली है, मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ आप पोजीशन लें, अपना दिमाग लगाएं, अपने इंडिकेटर्स लगाएं, अपनी स्ट्रेटजी को यूज करें। उम्मीद करता हूँ आपको ये second part of Darvas box और अच्छा लगा हो, कुछ वैल्यू ऐड हुआ हो आपका। अगर ऐसा हुआ है तो please do not forget to like and subscribe the channel. Thank you very much.